आज का केस शुरू करने से पहले में एक कहानी का जिक्र करना चाहूंगी एक पासों का खेल जिसमें राज, पाठ, महल, सब कुछ हार जाने के बाद एक औरत को दांफ पे लगाया गया और उसका अंजाम था एक महायुत यू तो हमारी संस्कृती औरतों के सम्मान की गाथाएं सुनाती है पर वही औरत को नुमाईश और आदमी के हाथों का किलोना भी समझा जाता है आज ही कहानी एक ऐसी औरत की है, जिससे कभी पूछा नहीं किया कि वो क्या चाहती है पर उसकी हर मर्यादा का हनन किया गया और साथ में तबाह हुई एक मासूम की जिल्दगी ममा मुझे ग्लास में नी बोटल में दूद पीना है गोलू, उरे दस साल के होने वाले हो, कब तक बोटल से दूद पी होगे? सरानल, सब लोग तुम्हारा मज़ा कोड़ाएंगे, चलेगा तुम्हें? मुझे ग्लास में नहीं पीया जाता, ममा. सब पीया जाएगा. नहीं, ममा, मैंने पीयूँँगा. रोख! गोलू, अगर सुसु लगा था, तो इचे को बोलके वाश्रूम जाना था ना? पेसे पैन के लिए कर दी. ममी वो फ्रेंडने बोला थे कि ना वाश्रूम में भूत है, इसलिए मैंने गए. कोई भूत वो थे? या भाभी, भाईया के मेसेज का रिप्लाइ नहीं किया भीता? है? ये, ये, रुख, रुख. है? ये, ये, रुख, रुख. ये, बुख. ये, बुख. ये, पुलिस अंक, मैं गोलु, मुझे बड़े वाले पुलिस अंक से बात कर रहे हैं. अब मुझे बताओ न, क्या प्रॉब्लम है? जब बड़े वाले पुलिस अंक आएंगे, मुझे बता दूँगा. मनोच, क्या हुआ? सर, किसी गोलुनाम के बच्चे का फोण है. बोल रहे हैं कि बड़े वाले पुलिस अंक से बात करने हैं. हलो. पुलिस अंक, क्या आप मेरे मुमिल को डून सट्पे है? हाँ, बिल्कुल. क्यो, क्या हुआ? कहा चली गई आपकी मैमी? बोल्कुल. हलो. हलो? अजानक से कट्ट हो गया? मनोच, अगर हैसे बच्चे का दोबारा से फोण आपटे है. मुझे मिडेटली बताना. हो, क्यो. पुलिस को फोण करेगा? कर्तु पोण, पुलिस को. पुलिस को. पुलिस को. कर दो, कौन करेंगा हाँ, अभी जो वीडियो मेल किया ना उस वरत के लाश उसी जगा गड़ी हुई है और वो जंडा अब सब का ध्यान कीचेगा और उस वरत का मडर कैस अब इन्वेस्टिगेट होगा हाँ, हाँ चाहे मैं कॉल करता हूँ क्या कर रहे थे? और मेरे आते ही ये लैपटॉप क्यो बंद कर दिया? कुछ नहीं मामी, बस ऐसी ओन था तो बंद कर दिया कहीं, ऐसा वैसा तो कुछ नहीं देख रहे थे नहीं मामी, ऐसा कुछ नहीं था डरो मत वैसे भी, चलता है इस उम्र में, और जो देख रहे थे, उसमें देखने में कोई बुरी बात नहीं है, लेकिन जो लैप्टॉप में देख रहे थे… मैंने दूर आटो यार, यार में तो मामा को जाके सब कुछ बता दूगा, जब लेको तब इस घर में कुछ भी होते रहता है? क्या? आपकी मम्मी अभी तक वापस नहीं आई? नए, अंकल, मम्में तीन महीने से वापस नहीं आई. तीन महीने से वापस नहीं आई? बिटा, आपके पापा और मम्मी का नाम क्या है? अनन्त सिंग और वैशा अली सिंग. बिटा, आप कहां क्या हो? मेरा मतलब है कि आपके घर का एड्रेस क्या है? एड्रेस? C205 ST Road, नेरुनगर, मिराठा. अच्छा बिटा, एक बाद दूबर बताओ. गोलू? गोलू? यह कुछ ठीप नहीं लग रहा है. मनोज, तुम इस एड्रेस पे जाओ. और पतागरों कि इस एड्रेस पे कोई गोलू नाम का बच्चा रहता है क्या? गोलू ने अपने पापा का नाम अननन सिंग और मा का नाम वैशाली सिंग होता है. यहाँ, चुछेखे, रूके सर्व. हलो? क्या? हाटो सब लोग यहां से? सर्व, इस तरफ. हाटो सब लोग, हाटो, हाटो. एक आदमी इदर से गुजर रहा था, उससे देखा और हमें इंपॉर्म किया. यह गोलु नाम को बच्चा यह रहता है. गोलु? हाँ, उसके मातावेत का नाम अनन्त और वैशाली सिंग है. हाँ, सर्. अनन्त उसकी बीवे और बच्चा यही रहते थे. रहते थे? अब कहा है यह फैमिली? चार-पांच महीने से तो यहां ताला लगा हुआ है. सर्. सर्, आप लंच का लीजिये, मैं बाद में आता हूं. इस ओके, इस ओके, कम. सर्, गोलु के एक पड़ोसी के सोशल मेडिया अकाउंट से, हमें गोलु के एक फैमिली फोटो में देगे. यह देखे सर्. सर्, मुझे एक बात समझ में नहीं आरी. गोलु ने जब हमें एड्रेस दिया था, तब उसे हमें यह क्यों नहीं बताया, कि वो लोग वहां से चार-पांच महीं ने पहले करी चले गए हैं? हो सकता है, गोलु ने अपने परानेगर के एड्रेस दिया हो? निया उसको यादना हो? यह भी तो हो सकता है कि गोलु इस वक्त किसी मुश्यवत में हो? हमारे लिए पता लगना बहुत जरूरी है कि गोलु और उसके माता-पिता इस वक्त कहां पर हैं? पता करो, गोलु ने जिस नमबर से फोन किया था, वो कहां कहा है और किसका है? पता है नहीं चल पारा है कि इस लड़के की असली पहचान किया है? एक लड़का फ़ला लड़की के गेटप में क्यों हो सकता है? सलोनी, एक काम करो, टीवी, थेटर, इस्टगलिक अक्टर, सबसे इस लड़के के बारे में पूछो, शैदीस की पहचान पता चलता है. जी, सर्. सुनिए. साफ, गोलू करें? अननन्सिंग. सुनिए. कुलू, बिटा, कुलू, बिटा, बेटो, उन्हें बड़ेवाली पुल्यूस अंकल, पुल्यूस्टेशन में जनसे बात ऊथे थिए आपकी? हैलो, अंकल. कुलू, बिटा, बिल्कुल चिंत्रा मात करो, हम बोजल्दी आपके मम्मी कुछू. कुलू, बिटा, ये चोट कैसे लगिया, अपका? हाथ उड़ाता है बच्चे पे, बारता है उसको, है? मागाया उसकी, पिछले तीन महिने से उसकी मागाया, पुलिस कम्लेन क्यों नहीं किती, क्योक्षिय उसके साथ? सार, मैंने कुछ नहीं किया, सार, आप गलत समझ रहे हैं, मुझे. सार, मेरी बेवी वेशाली, अपने लवार के साथ भाग गई है, सार. का भाग गई है? किस लवर की बात कर रहा है तू? मैं नहीं जानता है, सार, वो किसके साथ भागी है? सार, जब तक काम चल रहा था, सब ठीक था, काम ठब पड़ गया, मेरे यह हाला तो गए, वो भाग गई है, सार. कुलुपिटा, हम बहुत जल्दी आपको आपकी मम्मी से मिलवाएंगे, लेकिन पहले आपको हमें यह बताना होगा, क्या आपने आखरी बार अपनी मम्मी को कम देखा था? कुलुपिटा, तीन मेने पहले तब वो रो रही थी, यह मैं अगले देन जागा, तब मैंने देख़्ा, मम्मी घर परी नहीं थी. अब कि मम्मी और पापा के बीच, कभी जगडा होता था? नहीं, अंकल, जब्बी मम्मी थी, तब्बी पापा भी मुझे प्यार करते थे, अब मम्मी नही है, तो पापा नशा करते और मुझे मारती भी है. आजके बादकर बच्चे पे हाथ उता है, ना? तुन्मु हाथ तोड़ूँगा. मशानिका मोबैल अमड़ते. मशाली के मैके में उसके माँ, बाप, भाइ, भाइ, कोई तो होगा? सर, फोन स्विच्च टॉफ आ रहा है. सर, मैंने कहा था, उसका फोन नहीं लग रहा है. और सर, उसकी फैमिली गाजियाबाद में रहती है. लेकिन पिछले 11 साल से हमारा उनसे कोई कोई क्टेक्ट नहीं है. क्यों? सर, वेशाली ने अपनी फैमिली के अगेंस जाकर मुझसे चादी की थी. अब देखिये, सर. किसे दूसरे एकेल लिए मुझे वरू. पर अपने बच्चे गोलु को भी छोड़ोगेएगो. इस अननन सिंख के बातों पे मुझे भरोसा नहीं हो रहा है. अननन सिंख के बैमनोड अच्छे दे चेक्क तो. अब पतागरों कि बच्चा लिस्वर कांव सकते हैं? जी, सर. अब खिने बार समझाया, दनू. अपना क्लेंडर बदल, ओपने यूर माइंड. वो 21 सथी में सोनी महीवाल वाली गलनी किया करते. वो छड़ी है सब. चल, मैंनो अपना काम करने दे, पहुन रखा. जी वाइब थी मेरी. कभी-कभी ना, बहुत जादा रोमेंटिक हो जाती है. हाँ, बोलो. सर, मैंने सब को चेक कर लिया. ये देखिये, पिछले दो साल में पूरे 73 लाग का गबन हुआ है. 73 लाग का दोगा? और ये सब जांगीत की ही हेरा फेरी है. अगरा दिवाग तो नहीं ख़राब हो गया? वो वफादार है मेरा? वो ऐसा करी नहीं सकता? सर, आप पहले खुद ही लेजर एख लिजा आपको सब पता जन जाएगा. कंपनी के पास फंड होगा तभी तो पेमेंट प्रोसीड करूंगा, प्रकाश. कंपनी को दो क्रोल का फंड चाहिए वेंडर्स पेमेंट के लिए. तो कमीने, अपन तो जब मिलेंगे ना, जब तरे गफने फंड होगी. यह आप क्या मोल रहे हैं, सर? अट्टा इसी लगी नागो मेरे खिलाब भडगाया ना, सर? मैं तनुक्ष्मेंड से लेकर आया, त्री अकात बनाई. तो मेरी पीट में चुराग उतरा है. प्रकाष, अब पुलीश नी कॉल कर से थी, अन अंदर नहीं किया, तो मेरा नाम संभी लिए है. अब फाने लिए! सर, मेरट और दली के थेटर्स, टी-वी प्रड़क्शन हाउस, नौइडा फिम सिटी, मैंने सब जगा चेक किया. मैंने सब जगा चेक किया. इस लड़के की उमर है 19-22 साथ. इस एज ग्रूप के लड़के लड़कें आपसर कॉलेज में होते हैं. हो सकता है ये लड़का किसी दूसरे स्टेट का और यहां मेरट पढ़ाही करने आया. और इसकी मिसिंग कमने इसलेए फाइल नहीं होगी. क्योंकि हो सकता है यह मेरट में अकेला रहता हूँ, इसके घरवालों को इसके बिसिंग होने के बारे में पता ही नहीं चलाएँ. सलो नि, कॉलेज़ ते इस लड़के के बारे में पता करूँग जी सर. उस वरत के चक्कर में प्रूल होगी यह सुनिल सार, यहसान हो, वो मुझको अंदर और आपको इस घर से बाहर निकालते हैं. उच्छे उपकारतू, ज्यादा डरन्दी लोड नहीं. त्यों सौरतनों तो मैं विख लवांगी. लेकिन तेरे मुझसे ये नहीं निकलना चाहिए, कि वो तेहत्तर लाग रुपे तो नहीं गबन करके मुझे दियें. समझा? मैं, मैं से कार्शाली मैं. आज़ा. कमीने, तु अथा, तु अथा की गया, मैं तरफ छट्टा गाली. छट्टा मुझे, मैं तु अवर्टा गाली, मैं तु अवर्टा गाली. तेहनी तो मैं छट्डांगी नी, कमीनी, कंजरी. अच्छा गाली. अच्छा गाली. अच्छा गाली. तु नहीं कर, तु नहीं कर. रुक जा. की रुक जा? पहले तुने मुझे से शादी करके मेरे बाप की सारी दोले थडबली. और आप मुझे दूद में से मक्की की तड़े निकालना चाहते हैं. अच्छा गाली. अच्छा गाली. अच्छा गाली का नमबर थया था वो यह है. कि उसका परणा नमबर है तीन महेने से बंद है. और यह यह नंबर भी वेशाली के नाम पर रिरिस्टरड है. जिसमे तरी अभी भी बात होती है. तो अभी भी वेशाली के अच्छ मे है? जब किसी का अच्छा खासा चलता हूँ, बिजने ठप पड़ जाता है, तो वो सोचता है कि मैं लोन ले लूँगा, पर अपना बिजनेस वापस ट्रैक पर ले आऊँगा, और चार मैं लोन लेता रहा, पर बिजनेस वापस ट्रैक पर नहीं आया, जब मुझे लोगों ने दोस्ती-दोस्त के काम आतता है। सुनील, मैं जानता था, तुम्झे निराशनी करेगा। पर मैं वादा करता हुआ तुस्से। अगर तुम्झे 20 लाग रुपे देगा तो मैं सारे पैसे वेद इंट्रस्ट तुझे वापस करूँगा। वो इंट्रस्ट की टेंशन नहीं है, मैंनू टेंशन है, सिक्योर्टी दी। अब 20 लाग रुपे देने के लिए, कुछ नकुछ तो गिरवी रखना पड़ेगा ना। यार मैं क्या गिरवी रशकता हूँ, मेरे पास तो खुद का घर भी नहीं है। यार मैं काम करा, यार मैंनों गिरवी रख देंगा। अबीर! मैंने तो एक ओफ़र दिया है, पसंद आये, तो आखे ले जाना 20 लाग रुपे। पस्ता है। यार मेरे पास कोई और रास्ता ही नहीं था। मेरे लिए हमारे बेटे गोलू के लिए उसरे सेक्रिफाइस कर दिया था। तर मैंने सुरील के बास वेचाली को गिरवी रख दिया। तू कह रहा है कि तु अपनी पत्नी वेचाली को अपने दोस सुनील के बास गिरवी रख दिया। और इस विए वेचाली सुनील के आपस ही है। मुझे कुछ भी समझ में नहीं आ रहा है सर। डसक्रपैली मेरे पास वेचाली का फूर है। सर विशाली बहुत टेरी होगी थी सर मुझे यह से लेजा वानन यहापमी बहुत कमीना प्लीज मुझे यह से जल्दी निकालो सर उस के अले दिन से भी ज़त बंद आ रहा है मैं तुनिक अपास गया भी? उससे पूछा भी? बापीजी आपने कैसे सोच लिया और चंद पैसो के लिए पाफेस को धेस loving मैंने कबी निकाजी वो अपनी बीवी को मेरे पास गीरवी रखे लोग ला कि उसने बने पैसे सोच लिया और चंद पैसो के लिए मैं आपके स्वाब इमान को ठीस पूचाओंगा यार अप्तु इतना ही महान बन रहा है वैसी देते 20 लाग अर्वे मुझे सर जी मेरा तु मन किया था अनन्त को दख्की देकर बाहर निकाल था पर वो जी पापी जी शकल देखके मैं तूट गया जी टूट गया एक औरत को किज में रखे तू सोचा है तूने मान काम किया है मुझी किसने आपको काया कि वैसाली जी को मैंने गिरवी रखा मुझी मैंने तो उनकी हेल्प की थी वैसाली जी को जॉब दिया और उसके पती को 20 लाग रुपे उधारे दिये जी मैं सर्च मोल रहा हूँ वैसाली के पती अनन्त वर सुनील काई काणामा सुन्ने में किसी घटियां नॉवल के प्लोट की तरह था लेकिन ये हकीकत थी एक औरत के सम्मान को गिरवी रखके उसे कुचल दिया गया था और अब वैसाली का गायब होना और भी कई सवाल पैदा कर रहा था तो वैसाली किसी अपराध का शिकार हुई थी या वो असल में इन सबसे तंग आकर कहीं चली गई थी आजये चाय रेटी है और नाष्टा बस अभी अच्छा पुष्पा आज खाने में… क्या हो वो? इतनी डर्य हुए क्यों? कुछ नहीं. क्या चुपा रही हो? लब. अच्छान पड़ा काफी मुश्किल है. अच्छत बाव, बोटी के पास कुछ ऐसा मिला, क्या जिससे ये साभीत हो सके कि लाष्ट वेशाली की है? नहीं, सर्थ. लेकिन लाष्ट की कत्काटी वेशाली की कत्काटी से मैच करती है. वेशाली के पती से शिराख करवा के दो. गोलु बेटा, अपनी पापा को बुलाओ. पापा तो कल राच से नहीं आया है, अन्पी. ये अनद्ना पक्का गरफतारी के अडर से कहीं भाग दिया है. उसका लोकाट नोडिस दारी करवा. लेकिन सर, लाच के शिना गोलु से तो नहीं करवा सकते ना? प्रयाम, वेशाली के पुराने कॉर्ड रिकॉर्स में घाजियाबाद का नमबर मिला था. जो सुष्मा नाम के एक एस्डू लेडी के नम पर रेजिस्ट्राइड है. अनत ने मताया था कि वेशाली के महके वाली घाजियाबाद के हैं. चेक करो, सुष्मा का वेशाली के साथ क्या करेक्शन है? मैं उनमबर से इंट करता हूँ. सार, सार लड़की के भेश में हमें जो लड़की की लाच मिलिए उसका नाम नितेश है. अखवार में उसका फोटो देखकर उसके मामा ने हमें कॉंटक्ट किया. नितेश इतने दिन से गयाब था, इसकी अपने प्लिस कंप्लेइन क्यों नहीं की थी? सर, वो कहीं के दिन तक घर नहीं आता था. अब हमें क्या मालूम उसका मर्डर हो जाएगा सर्थ? हमें जब नितेश के लास मिली, तो वह इस भेश में था, क्यों था इस भेश में? सर, हमें इस बारे में कुछ नहीं पता. आप हमें नितेश का नबर दीजिये, और नवटाएगे कौन से कमरे में रहत वता हो. सर, यह है नितेश का कमरा सर्. सर जो कुछ भी है उसका इस कबर्ड में होगा सरा सामान यहीं रखता है यह लाप्टोप किसमें सर यह भी निटेश का ही है सर सर लॉंग टैप पासवर्ड कैसका सर आमें नहीं मालम सर निटेश के घड़ार को हम अच्छे से समझना होगा निटेश से जुड़ी हर बात पता करो और लैप्रोप का पासवर्ड भी क्रेक करवा हो कैसे हां सलोनी मैं गाजियाबाद में शुष्मा से मिली वो वैशाली की मदर हो मैंने उन्हें लाश की शिनार के लिए बुला लिया देखिए बॉड़ी का चेहरा पहचानना मुश्किल है लेकिन बॉड़ी के राइट लेग में हमें सरजरी के मार्क्स मिले हैं अलों से मैं वैशाली से नहीं मिली इसके बारे में मुझे कुछ भी नहीं पता अब सुष्मा जी माना आप अपने बेटी वैशाली से कई सालों अब से नहीं मिली और फोन पे तो आप दोनों की काफी बाते होती थी तो वैशाली ने फोन पे अपनी किसी तकलीफ परिशानी की बात तो आप से शेयर की होगी उसने अपनी तक्लीफों को कभी नहीं बताया मुझसे. हाँ, मेरी फिकर किया करती थी हमेशा. अनन्से शाधी करने के बाद, बगावत कर लिया था उसने हम लोगों से. जिसके वज़ा से उसके पापा गुजर गये. लेकिन अब उसे अहसास हो गया होगा, क्योंकि अनन्स से शाधी करने का फैसला उसका गलत था. गोलु, बेटा, आपकी मम्मी के पेर में यहां, राइट लेग में. पहले कभी कोई चोट लगी थी, जिसके लिए उनका उपरेशन हुआओ. कुछ याद है तुम्हें? बेटा, बेटा, इत இता को ஊनै Myanmar. अच्छ, अच्छ, आप मेरी मम्मी को डून लैं? कहा है मेरी मम्मी? गोलु, बेटा, बेटा, य trophी, imaginar yangu यहाप siNam scriptsál हमने सोचा था कि हम गोलू की माँ वैशाली को जल सेटल ठोड़ लेगें. लेकिन, खेर, अनन्त के बार में कुछ पता चला है? नई, सर्. अनन्त की अनन्त की लोकेशन के बारे में तो कुछ नहीं पता चला. लेकिन, अनन्त का फोन इसी एरिया में बंद हुआ था, जहांसे पुलिस को ये लाश मिली थी. उस एरिया की पिछली बीज दिन की सीजीरी विफोटेज चेक करो, हो सकता है वैशाली और अनन्त कहीं कैप्चर में हैं? सुनील के खिलाब कुछ हुला है? सर, हम इंवेस्टिगेट कर रहे हैं, लेकिन हमें पता चला कि वैशाली ने किसी जांगेड नाम के अकाउंटरंट का गपला पकड़ा था, उसके बाद सुनील ने उसे जॉब से निकाल दिया, ये जांगेड सुनील की वीवी कनिका का रिष्टदार है, सर सुनील का पूरा तेरा जांग बनाने वाली तो चली गई, उसी के गब में पी रहा है ना? उसको तो जाना ही था, लेकिन तू किस खुशी मोचल रहे है, सर, जिस एरिया में वैशाली की लाश मली थी, वह से चार किलो मेटर दूर, एक CCTV फुटज में वैशाली कैप्चिर हुई थी, और ये जिस दिन वैशाली का दूसरा वाला नंबर बंद हुआ था, ये आदमे कौन है? सर, पता लगाने की कोचिश कर रहे है, लेकिन अब तक पता नहीं लगता है, लेकिन लेकिन का नंबर क्लियर है, सर, मैंने पता लगा लिया है, वैशाली के फोन से वी एमर कैप सर्विस से कै जालिया है? सर, वो दोनों किस बाद पर जगड़ा कर रहे थे, मैं कैसे बता सकता हूँ? जै, तुमने इस लड़की को अपनी कैप से कहा छड़ा? शायद जंकपुरा के पास. जंकपुरा मैं कहा? किसी घर के बाहर या कहीं और? सर, मैंने उन्हें वीवी रोड पे उता रहा था. वीवी रोड पे कहा उता रहा था? हमें बताना. जी सर. सार, चलो. संदीः? कौन संदीः सुष्मजी? दरसल हमने इसके साथ अपनी वैशाली की शादी तैकी थी 11 साल पेले. क्यारा साल के बाद भी संदीः वैशाली के टच में था? जिस दिन वैशाली अनंद के साथ घर से भागी थी. उस दिन इसने बहुत तमाशा किया था. बहुत बड़ा संकी इंसान है, सर. कुछ भी कर सकता है, सर. अच्छा सुष्मजी आप यह बताएए. लेकिन उसकी हत्या ने इस कहाने को और उल्जा के रख दिया. सुनील, उसकी पतनी कनिका, सीय जांगीड और संदीः, इस केस के प्राइम सस्पेक्ट्स थे. अच्छा मैंनों, तो क्यों लेकिया है? की किता मैं? बताते हैं, सुनील जी. सब बताते हैं. आले, आप हमें यह बताइए कि आप अपने बिजनस के सिल्चले में पूरे इंडिया में इधर उदर आते जाते रहते हो, राइट? आप सर्जी, पर आप कहना क्या चाते हो? यह है तरे क्रेडिट काड़ के डिटेल्स. तुन्हें हमेशा दो टिकेटे बुक करवाए, एक खुद का, एक वैशाली का. और होटल के एक ही रूम में रुखते थे तुम दो. बहुत, सर्जी. सीधा. और साफ बॉल. सर्जी, मैंने वैशाली के साथ कभी जवरदस्ती नेगी. सुनल, मैं बहुत बरदाश्ट नहीं कर सकी. अनन्ट शायद तुम्हें बीस लाग नहीं दे पाएगा. और मैं, मैं गोल्डू के बना नहीं रह सकी. सर्जी, मैं तो वैशाली को इंसानित के नाते इन बंदिशों से आजाद करना चाहता था. और ऐसा अजाद किया? किसी धाओ पर बचा दिया उसको? नहीं, सर्जी. मुझे पहले तो लगा था कि वैशाली को अनन्थ ले गया होगा. पर जी, अम मुझे लग रहा है कि यह जय का काम है. यह जय काम है? जय जय क्लाइंट है मेरा. जंगपुरा में ओफिस है जी उसका. वो वैशाली पर बहुत बोरी नज़र अखता था जी. अब आखरी बार वैशाली उसी से पेमेंट लेने गई थी. उसके बाद गायब होगे जी. कौशिक जी यह लड़का नितेश. यह आपको अकसर फोन करता था. मर्डर के पहले लास्ट कॉल भी इसने आपको ही किया था. मैम यह नितेश हमारे निउस चैनल में काम करता था. इसलिए अकसर बात होती रहती थी. क्या काम करता था वो यहाँ? मैम वो फ्रिलाइंस अंडर्गवर रिपोर्टर था. सीक्रेट मिशन पर काम करता था वो. सीक्रेट इंफरमेशन निकालना, स्टिंग उपरेशन करना यह उसका काम था. और आपको मालूम है, ऐसे लोग अपने बारे में कुछ बताते तो है नहीं. कौशिक जी यह क्लिप देख रहे हैं? यह मैं नितेश के लापटॉप में इसे मिली थी. और यह क्लिप आपके निउस में बहुत बार रीप्ले हुई थी. मैम, इस निउस के बीछे नितेश का ही दिमाग था. उसे कहीं से information मिली थी कि एक prostitute का कतल हुआ है और उसे मार कर वहीं गाड़ दिया गया है. लेकिन वहाँ पे तो कोई लाश नहीं मिली थी? एक false information पे इतना मिच मसाला लगा के आप लोग? दरसल वो उसके बारे में inquiry कर रहा था. क्या inquiry कर रहा था? औरत के भेश में उसकी लाश मिली थी. मैम वो औरत के भेश में रेड लाइट एरियस में जाता था सच्चाई का पता लगाने के लिए. इसके साथ साथ वो मैम रॉस्टीटूट के ऊपर डॉक्यमेंट भी बनाना चाहता था. जै मलोत्रा, कुछ बतायाए यसमे मैं वेशाली केपरे मैं साहा है? यही repeats कुछ साहे, क्या है कुछ पता ही नहीं है. कि मैं मानता हूँ कि सुनील ने वेशाली को मेरे पास पेमृंड लेनी के लिए ब gor लेगे लिए. लेकिन विशाली मेरे पास पहुंची नहीं थी. उस कैप कंपनी से क्रोस चेक किया था हमने. वो कैप वीवी रोड तक गई थी, जहांपे आउफिस है तेरा. अपसी यह बोल, क्या किया तुन्हें विशाली के साथ? सर, मैं जूटनी बोल रहा हूँ, मैं सच बोल रहा हूँ, वैशाली उस दिन आई ही नहीं थी. वो सकता है, सुनील मुझे फसा रहा हूँ. जब तक यह सच नहोग लेना, को टाइस को. साफ, साफ. सर, डी एइएयने रिपोर्ट सागई है, गोलु का डी एइने व्लाश के तुन्हें थी. तो फिर वी वो लाश के सहुरत की ती, जो पिलिस को बिली थी. जिसके डीएयने रिपोर्ट है, और वह वैशाली कहां गया अब है. वैशाली के साथ साथ जहांगेर और संदीप भी गाया वैं. अले ही वोलाश वैशाली के नहीं थी. लेकिन वैशाली के साथ कुछ तो हुआ है. जिसकी वज़े से संदीप और जहांगेर भी गाया वैं. गोलू, कब तक तु अकेला यहां बैठा रहेगा? चल, मेरे साथ घर चल. नहीं, नानी, पुलिसंकलन मुझे प्रामेस केया कि वो ममी को पक्का डून लेंगे. सर, साइबाबाद पुलिस स्टेशन में खुशी नाम की लड़की का मिसिंग केस फाइल हुआ था. खुशी बोलके गई थी, वो कंपनी के काम से चंदीगर जा रही है. ये चंदीगर में तुझे अच्छनक से क्या काम आ गया है, बिटा? मा, बहुत बड़ा ओडर मिला है. चंदीगर में हमारी कंपनी की मैनुफेक्श्रिंग यूनिट है. और जिस कंपनी ने ओडर दिया है, जाना उस कंपनी के मर्चेंडाइजर को मुझे मैनुफेक्श्रिंग यूनिट दिखानी. वो उसके बात से ही, वो. किस कंपनी में काम करती थी, खुश्य? डीपीजी हरबल प्रोड़क्त में सेल्स एक्जिकेटिव की सार्थ. किसी बश्रक है आपको? यहां की पुलिस को बताया था कि मुझे खुश्य के जाने के बाद मुझे अजीब सा कॉल आया था. हलो, खुश्य, बताए, क्या मदद कर सकता हूँ मैं आपकी? कैसी मदद? तुम कौन बोल रहे हो? मैं जो हूँ, सो हूँ. लेकिन तुम यह मत कहना, कि तुम खुश्य नहीं हो. मैं खुश्य नहीं, उसकी माँ हूँ. मैं तो बेकार में तुम पर टाइम बेस्स कर रहा था. मैंने खुश्य को पॉण किया था, तो उसका फोन बंद था. फिर मेने वो आत्मे को फोन किया, उसे पूछने के लिए एक खुशी कहा है, वो वो खुश्य को कैसे जाता है, तो उसने फोन कट करके, उनना फोन ये बंग करती है, ऐसे, चीक है, आप पर में उस आत्मी का नंबर को जीजिए. इसक्यूज में से, हाँ बोल, ठीक है, मैं अभी वहाँ पर पहुचती हूँ, सर, संदीफ के एक बोस का पता चला है, शायद संदीफ हाँ पर चुपा हो सकता है, उठालो उसको, मैं खुशी के बहुत सा मिलता, यह सर, सर, खुशी हमारे यह एंपलॉई नहीं थी, वो एक ट् प्राटप्स के लिए हमें बल्क ओडर देने वाली थी, और उसके पहले वो हमारे प्लाइंट विजिट करना चाहते थे, उसी कंपनी के एक आदमे के साथ खुशी चंडी कर जाने वाली थी, आप हम उस कंपनी का नाम, एड्रेस और फोन नमर दे दीचे, आप हमारे पास न मैडम, मन पारिया, क्यों? मौडर के पहले तो तु उसके साथ जग्रा करती हुए, दिखाई दिया तुँगा? जग्रा? हाँ, सडप किनारे जग्रा कर रहा था ना वैशाली के साथ, बता, क्या नफरत निकाली वैशाली से? नफरत, माडम, 11 साल पहले वो मुझे शादी के मंड़ पे छोड़ के गई थी, उस अनन्त के साथ भाग गई थी हुए, तो मैं उसका पता नहीं लगा पाया था मैड़, लेकिन कुछ ही महीनों पहले, मेरे दूर के इस्तार गौरव ने उसे देखा, माडम, गौरव ने फो जब मैं उसे बात कर रहा था, तब उसकी कैव आ गई और कैव में बढ़के निकल गई हुए, तू ही अपनी बाइप लेके उसके आपके पीछे गया था ना, हाँ, CCTV फोटेज दिखाऊ, मैं मानता हूं मैं उसके पीछे गया था, पर मैं आगे से दूरी तरब उड़ गया संदीप एक ही रट लगाए हुए, कि वो वैशाली के पीछे नहीं गया था, और जै भी कबूल करने के लिए तयार नहीं है, कि उस शाम वैशाली उसके पास पहुची थी, फोटेज में वैशाली संदीप के साथ जग लाका नहीं, लेकिन संदीप के अकॉर्डिंग, संदी खुशी की मा को तुमने ही फोन किया था ना? एहां सर, किया था सर सर मुझे लगा कोई खुछी नाम के लड़की मुस्यवत में होगी इसलिए मैंने कॉल के ता सर लेकिन सच कहता हूं है मैं किसी खुशी नाम की लड़के को नहीं जानता तो किसी खुशी नाम की लड़के को नहीं जानता तो पर तुझे इस पता कैसे चला कि खुशी मुशिबत में है शय। जब उसनी जयो अपने फैक्टर से बाहर निकले ही सार और जब अपने बाइक में जा Pen,iba लगसी आखने थे बेठा है सार तो सार किसी नहते ही पिछी से बत्थर महारा थे सार उसमें एक चिट्थी और उसमें नंभर लिखा था सार फिर मैंने सूज़के उस नंबर पर काल कर गरिजुू तो जब मैंने काल किया, तो खुशी कहाने फ Cinnamon ne 12 वे फोन उठाया है पुजए कहा है जहां पर पथर आके लगाता तोंहें चित के साथ सर मेरे फैंटर के बहुर है, सर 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 यह मेरी फैंटरी है मैं यहां पर चाम कहता हूं सर और ज़म सर मेरी समीर यहां पर खड़ी अश्वार्य है माहाख के बन राने dabei मैं किसी इन नहीं पट्टर मआ रहा है वो पथर राया किस तरफ से है சரி, वो पत्तर इसी तरफ्से आएथा? சரி, वो गर हमेशा बंद रहता है, वाँको यह रहता है, नहीं है? देखो, चारो उत्रोओ. अच्छे, सुथे पेखो. देव, சரி. சரி, विलड़ी लगुरे. सर्थ, यहां से भी एक रस्ती मिली है. यहां पर हमें खुश्य की लाश मिली थी, वो जगे यहां से करीब पांच के लिए उट्रह दूर है. और इस जगे को देखते लग्तो रहा है, जैसे हैं आपर किसी को कैड करकर रखा गया हूँ. शाहिए वो खुश्य हूँ, बेभी उसने यहां से फेंकिये हूँ. सलोनी, पता करो यह जगे किस की है? यह सर्थ. देव, फ्रेंसिक टीम पो बिलाओ, क्विक. सर्थ. चलो, बोल, क्यो हो रहा हु खुश्य को? खुश्य? यह आप क्या कह रहे हैं, सर्? उस्योंकियर का पता चल गया, जहांपे कैद करके रखा था तुन्हेंगोश्य को. तरी नाम पर ना हो जागे? बहुत खुमाया हुमें. मैडम, मैंने कुछ नहीं किया. सिरी कार्स है, हमें बलड़ के क्रेसिज मिलें. बताता हूँ, मैडम, बताता हूँ. मैडम, बताता हूँ. मैडम, ऐसे लोग मुझे विल्कुल नहीं पसंद. जोकेली लड़कियों को परिशान करते हैं. वैसे था कॉन वो? तुम अपना काम करो ना. स्पीड बढ़ा, जिदेर हो रही है. 40 किलोमेटर से तेज नहीं चाख सकते. रूल है. अरे, पुरी रोड खाली पड़ी यह भाई. आप बाती कम बनावा स्पीर गड़ा. बहुत अखड थी उसमें. मेरा दिमाग खराब हो गया था. मैंने चुपचाब अपने दोस्तों को मैसेज करा और उसका फोन चीन लिया. उसके बाल… खुशी मेरे मामा जी की कमपनी में अपने हर्बल प्रोड़क्ट की ट्रेडिंग के लिए आई थी. मैंने उसे वहां देखा और बस देखता ही रहा गया. मैंने उसे बड़े ओडर का लालच दिया. और मैंने उसे कहा कि वो मुझे अपनी कमपनी की मैनिफेक्चरिंग यूनिट दिखाए है. उसे लगा कि मैं उसे चंडी कर लेकर जाऊंगा. पर मैं उसे मोडी नगर ले गया. फिर एक दिन उसने भागने की कोशिश की. उसकी बॉड़ी को फेंग दिया. अनंत की लाश भी हमें उसी अरिया में मेरी. अनंत को क्यो मा रहा? सर अनंत भी मेरे गले की हड़ी बन चुका था. विशाली ये विशाली विशाली फोन छोट. मुझे पता था वोलाश मेरी भीविट विशाली की नहीं थी. वो रोज मेरे मामा की ओफिस आता और उनसे जगडा करने लगता. और फिर उस दिन मैं डर गया था, सर. कि कहीं उसने मेरी पोल खोल दी, तो आपको पता चल जाएगा कि मैंने खुशी को खायत करके रखा हुआ था. इसलिए मैंने उसे भीव मारदी है, सर. अगल, मेरी मम्मी? वहुआ? शोरी, बेटा. हमें लगाता हम आपके मम्मे को सही सलामगा ठोट लेंगे. तेकिन, बेटा, हम… हम्सोरी, बेटा. गोल्यू, बेटा, गार चलते. इसके इसको तो क्लोजन मिल गया है. लेकिन नितेश? सुर, उस आदमी के बार में भी पता नहीं लग पाया. जिसे प्रॉस्ट्रिट्यूट ने नितेश का पीछा करते हुए देखा था. जबकि उसे इस घिनौने खेल क्ले पर पती को बहुत पहले ही लतार देना चाहिए था. कि अगर ऐसे व्यवहार पे सक्ती ना दिखाए जाए, तो एक ना एक दिन उसके बहुत बुरे परिणाम मिलते हैं. और उसका सबसे बड़ा उदारन ये है कि महज दस साल की उम्र में एक छोटा सा बच्चा गोलू अनात हो गया था. इसी के साथ मैं दिव्यांका तृपाथी दह्याब लेती हूँ आप से विदा. फिर मिलूँगी एक नए केस के साथ, तब तक देखते रहे है क्राइम पेट्रोल सतर्क, विमन अगींस क्राइम एक औरत परवार, अभर औरत का भार. जै हिंद!